स्वागत है आपका Tandurust Jeevan चैनल पर। आज बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान बच्चेदानी का मुंह छोटा होने की, यानी कि short cervix की, और यह भी जानेंगे कि क्या ये कोई समस्या है और इसका Tratment कैसे किया जाता है। इसके अलावा Cervix की नॉर्मल लंबाई कितनी होती है और प्रेगनेंसी बढ़ने के साथ-साथ इसमें कैसे बदलाव आता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए पूरी बात समझने के लिए वीडियो आखिर तक पूरा देखें और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, नॉर्मल कंडीशन में जैसे जैसे प्रेगनेंसी बढ़ती जाती है वैसे वैसे Cervix यानी कि बच्चेदानी के मुंह की लेंथ कम होती जाती है और ये नरम और लचीली होती जाती है। और इसी तरह प्रेगनेंसी की आखिरी स्टेज में नरम होकर बच्चेदानी फैलती है और इससे बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू होता है ताकि बच्चे का जन्म आसानी से हो सके। और इसी तरह जब बच्चेदानी का मुंह 10 सेंटीमीटर तक खुल जाता है तभी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो पाती है। प्रेगनेंसी के दौरान डॉक्टर जितनी बार भी गर्भवती महिला का अल्ट्रासाउंड स्कैन करती हैं वे उतनी बार Cervix की लेंथ यानी कि बच्चेदानी के मुंह की लंबाई को मापती हैं। जैसे जैसे प्रेगनेंसी का समय बढ़ता जाता है, बच्चेदानी बड़ी होती जाती है, वैसे वैसे बच्चेदानी के मुंह पर प्रेशर यानी कि दबाव बढ़ता जाता है और उसका मुंह छोटा होता जाता है। लेकिन Cervix के नीचे का रास्ता यानी कि बच्चेदानी का मुंह नहीं खुलता, क्योंकि अगर बच्चेदानी का मुंह खुल जाएगा तो बच्चा बाहर आ सकता है, मिसकैरेज या फिर समय से पहले डिलीवरी हो सकती है। इसलिए बच्चेदानी का मुंह प्रेगनेंसी के दौरान बंद रहना चाहिए और केवल डिलीवरी के दौरान बच्चे के जन्म से पहले ही खुलना चाहिए। दोस्तों, अल्ट्रासाउंड स्कैन के दौरान डॉक्टर जब Cervix की लेंथ को मापती हैं तो प्रेगनेंसी की शुरुआत में तो बच्चेदानी का मुंह बड़ा होता है, लेकिन प्रेगनेंसी की स्टेज बढ़ने के साथ-साथ इसकी लंबाई कम होती जाती है। अगर किसी महिला की नॉर्मल Cervix की लंबाई साढ़े तीन, साढ़े चार या पाँच सेंटीमीटर है और प्रेगनेंसी के बाद शुरू-शुरू में तो इसकी लंबाई इतनी ही होती है, लेकिन जैसे जैसे प्रेगनेंसी की स्टेज आगे बढ़ती जाती है तो वैसे वैसे बच्चेदानी का मुंह फूलता जाता है और जैसे जैसे बच्चा बढ़ता जाता है बच्चेदानी के मुंह के आगे बहुत सा म्यूकस यानी कि सफ़ेद चिपचिपा पदार्थ इकट्ठा हो जाता है, जिसे कि म्यूकस प्लग कहते हैं, और ये बच्चेदानी के मुंह को बंद करके रखता है ताकि बच्चे को बाहरी वातावरण और इन्फेक्शन से बचाया जा सके।
जैसे जैसे प्रेगनेंसी की स्टेज बढ़ती जाती है और प्रेगनेंसी के सातवें महीने में जब बच्चा काफ़ी बड़ा हो जाता है, तब बच्चेदानी के मुंह पर दबाव पड़ना शुरू हो जाता है और इसी तरह प्रेगनेंसी के नौवें महीने के आखिर तक बच्चे का दबाव पड़ने और सर्विक्स के मुलायम होकर फैलने से धीरे धीरे सर्विक्स यानी कि बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो जाता है और उसके मुंह पर लगा म्यूकस प्लग अपनी जगह पर नहीं टिक पाता और डिस्चार्ज होकर बाहर निकलने लगता है। दोस्तों, डॉक्टर अल्ट्रासाउंड स्कैन में बच्चे की ड्यू डेट से पहले सर्विक्स के खुलने के शुरुआती लक्षणों को देखती हैं। अब बात करेंगे Short Cervix यानी कि बच्चेदानी का मुंह छोटा होने की। दोस्तों, कुछ महिलाओं की सर्विक्स की लंबाई प्रेगनेंसी की शुरुआत से ही छोटी होती है, यानी कि बच्चेदानी का मुंह छोटा होता है और जैसे जैसे प्रेगनेंसी की स्टेज बढ़ती जाती है, बच्चे का आकार बढ़ने से बच्चेदानी पर नीचे की तरफ दबाव पड़ता है और इससे बच्चेदानी का मुंह खुल सकता है, मिसकैरेज हो सकता है या फिर प्री मैच्योर डिलीवरी यानी कि समय से पहले बच्चे का जन्म हो सकता है। कहने का मतलब है कि बच्चेदानी की लंबाई कम होने यानी कि बच्चेदानी का मुंह छोटा होने के बहुत से खतरे भी हो सकते हैं। दोस्तों, बच्चेदानी का मुंह छोटा होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि महिला की बच्चेदानी के मुंह में पहले कोई सर्जरी होने के कारण सर्विक्स एरिया वीक हो चुका हो, यानी कि टाइम से पहले खुल चुका हो, बच्चेदानी में आघात या फिर पहले एक से ज़्यादा गर्भपात हो चुके हों, डीएनसी करवाने के दौरान कई बार बच्चेदानी का मुंह फट जाता है या फिर किसी किसी महिला में जेनेटिकल वीकनेस होती है, cervix insufficient होना यानी कि बच्चेदानी में इतनी ताकत नहीं होती कि वह नौ महीने तक शिशु का दबाव को झेल पाए। और ऐसे ही बहुत से मामलों में प्रेगनेंसी के चौथे, पाँचवें या फिर छठे महीने में ही बच्चेदानी का मुंह अचानक से खुल जाता है और बच्चा बाहर आ जाता है। इससे महिला को बिल्कुल भी दर्द नहीं होता और अचानक बच्चेदानी खुल जाती है और शिशु बाहर आ जाता है। दोस्तों, अब बात करेंगे सर्विक्स की नॉर्मल लंबाई कितनी होती है। सर्विक्स की नॉर्मल लंबाई साढ़े तीन सेंटीमीटर से लेकर साढ़े चार या फिर पाँच सेंटीमीटर तक होती है और ये अलग-अलग महिलाओं में प्रेगनेंसी की स्टेज के हिसाब से भी अलग-अलग हो सकती है। दोस्तों, 16 से 20 हफ्तों की प्रेगनेंसी में सर्विक्स की लेंथ चार से साढ़े चार सेंटीमीटर होती है और 24 से 28 हफ्तों की प्रेगनेंसी में सर्विक्स की लंबाई साढ़े तीन सेंटीमीटर से चार सेंटीमीटर होती है और 32 से 36 हफ्तों की प्रेगनेंसी में सर्विक्स की लंबाई तीन से साढ़े तीन सेंटीमीटर तक होती है। अब बात करेंगे बच्चेदानी का मुंह छोटा होने पर उपचार यानी कि ट्रीटमेंट की। दोस्तों, अल्ट्रासाउंड के ज़रिए प्रेगनेंसी की स्टेज के हिसाब से डॉक्टर सर्विक्स की लंबाई को मापती हैं और अगर सर्विक्स की लंबाई कम है तो ट्रीटमेंट शुरू किया जाता है। प्रेगनेंसी के पहले तीन महीनों में बच्चेदानी की लंबाई कम होने के कारण डॉक्टर ट्रीटमेंट के लिए प्रोजेस्ट्रोन नामक मेडिसिन दे सकती हैं। इसके अलावा बच्चेदानी की सर्जरी भी की जा सकती है, यानी कि ज़रूरत पड़ने पर ट्रीटमेंट के दौरान डॉक्टर वहां टांका भी लगा सकती हैं। दोस्तों, अगर सर्विक्स की लंबाई का माप लेने के बाद ये घट रही है या फिर खुलना शुरू हो रही है तो इसमें डॉक्टर टांका लगाते हैं और ये टांका बच्चेदानी के मुंह को और अधिक खुलने से बचाता है और म्यूकस प्लग को अपने स्थान पर ही रखता है। यह टांका आमतौर पर 16 हफ्ते की प्रेगनेंसी से पहले लगाया जाता है। दोस्तों, हालांकि अगर डॉक्टर बच्चे की सुरक्षा को लेकर चिंतित हों तो यह टांका बाद में भी लगाया जा सकता है और ये टांका प्रसव की ड्यू डेट के कुछ हफ्ते पहले ही हटा दिया जाता है। डॉक्टर ये टांका तभी लगाएंगी जब उन्हें लगे कि इसे लगाना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ऐसे में डॉक्टर महिला को आराम करने यानी कि बेड रेस्ट करने के लिए कहती हैं। इसके अलावा डॉक्टर महिला को अपने पार्टनर के साथ संबंध बनाने से भी मना करती हैं। उसे घर के कामकाज करने के लिए भी मना किया जाता है और उसे रेगुलर चेकअप करवाने के लिए भी कहती हैं। दोस्तों, अगर आपको डॉक्टर ने बताया है कि आपकी बच्चेदानी का मुंह छोटा है यानी कि सर्विक्स छोटी है, या फिर अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में आया है कि बच्चेदानी की लंबाई कम है यानी कि बच्चेदानी का मुंह छोटा है, तो इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपनी डॉक्टर के कहे अनुसार चलना है और अगर वह आपको ट्रीटमेंट करवाने के लिए कहती हैं तो आपको ट्रीटमेंट अवश्य करवाना है ताकि आप एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दे सकें और आपको किसी भी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Good bye.